हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज हम बात करने वाले हैं Honda Elevate के बारे में। अपने सेगमेंट की मिड साइज एसयूवी है। प्राइस स्टार्ट होता है ग्यारह लाख इक्यानवे हज़ार एक्स शोरूम से और टॉप चला जाता है सोलह लाख इक्यावन हज़ार एक्स शोरूम तक। भाई सीधे कंपटीशन देती है क्रेटा, सेल्टॉस, ग्रैंड विटारा जैसी गाड़ियों को। इसके अंदर आपको सिर्फ एक ही इंजन देखने को मिलता है, 1.5 लीटर का आई वी टेक पेट्रोल इंजन जो निकाल के देता है 120 bhp और 145 एनएम का टॉर्क। 17 से 18 तक आपको माइलेज देखने को मिल जाएगा। ये भाई सिर्फ पेट्रोल में ही आती है, डीजल का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। लेकिन इसके जो राइवल्स हैं जैसे कि क्रेटा, सेल्टॉस, उसमें आपको डीजल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मैनुअल और सीवीटी आपको मिल जाएंगे ट्रांसमिशन। अभी आपके सामने सीवीटी ट्रांसमिशन ही खड़ा हुआ है। तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। अगर वेरिएंट्स की बात की जाए तो अभी आपके सामने top end Z X variant यहाँ पे खड़ा हुआ है। इसमें चार वेरिएंट आते हैं, S V, V, V X और जेड एक्स। जेड एक्स के अंदर आपको एडास जैसे सेफ्टी फीचर्स मिल जाएंगे, सिक्स एयरबैग आते हैं, यहाँ पे आपको एलॉय ऑफर किए जाते हैं जो कि रहने वाले हैं सत्रह इंच के। तो मतलब फीचर्स लोडेड आपको यहाँ पे ये एस यू वी मिलने वाली है। फ्रंट प्रोफाइल से भी देखेंगे तो काफ़ी मस्कुलर से लुक्स मिलते हैं। की की बात की जाए तो भाई यहाँ पे आपको स्मार्ट की मिलेगी जिसके अंदर तीन बटन है, लॉक अनलॉक और होल्ड करके रखेंगे लास्ट वाला बटन तो आपकी गाड़ी भी स्टार्ट हो जाएगी। दोनों यहाँ पे स्मार्ट की दी जा रही हैं। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर हम चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो सेंटर में देखेंगे होंडा की ब्रांडिंग है, होंडा का लोगो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में इसकी पूरी ग्रिल रहती है टॉप एंड वेरिएंट के अंदर। बाकी ऊपर देखेंगे काफ़ी अच्छा सा क्रोम ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो पूरा एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है। ऊपर आपको डुअल फंक्शन डीआरएल मिलते हैं जो कि टर्न इंडिकेटर का भी काम करते हैं। इस वेरिएंट में आपको फॉग लैम्प जाहिर सी बात है मिलने वाला टॉप एंड वेरिएंट है। नीचे मिलती है आपको सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट। ऊपर आपको एडास का कैमरा देखने को मिल जाता है। अगर गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो भाई 220 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस आता है Honda Elevate के अंदर। ये तो गई फ्रंट फेसे की बात। बोनट पे देखेंगे तो काफ़ी कट्स एंड क्रीजेस, यहाँ पे डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। और भाई ये देख लो इसका पास से कैमरा, इसमें लेवल वन का एडास आता है तो सिर्फ कैमरा ही आपको मिलेगा। रूफ रेल्स हैं, सनरूफ है, पीछे आपको मिलता है शार्क फिन एंटीना रूफ के ऊपर। अब आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से देख लीजिए ऐसे कुछ लुक्स नजर आने वाले हैं। डायमेंशंस की सबसे पहले बात करते हैं तो तैंतालीस सौ बारह एम एम लेंथ है, सत्रह सौ नब्बे एम एम इसकी विड्थ है। यहाँ पे आपको सत्रह इंच के डायमंड कट अलॉयस ऑफर किए जाते हैं। एम आर एफ के टायर्स आपको देखने को मिलेंगे। बेस में जाएंगे तो वहाँ पे आपको सोलह इंच के व्हील्स मिलते हैं। एम आर एफ के टायर्स दो सौ पंद्रह पचपन आठ सत्रह का मिल जाता है टायर सेक्शन। ऊपर आपको यहाँ पे क्लैडिंग वगैरह दी जा रही है, डोर्स पे भी क्लैडिंग है, देखेंगे यहाँ पे सिल्वर फिनिश देखने को मिल जाएगी। मिरर्स की बात की जाए तो भाई बॉडी कलर्ड है और इसके अंदर आपको मिल जाता है लेन कीप असिस्ट कैमरा। बाकी ये फोल्ड एंड अनफोल्ड भी हो जाते हैं गाड़ी लॉक अनलॉक करने पे। टायर इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको यहीं पे मिलती है। ये रहा इसके क्रोम डोर हैंडल्स, दोनों साइड आपको मिल जाएगा रिक्वेस्ट सेंसर। ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड जो कि काफ़ी शानदार लगता है देखने में। यहाँ पे आपको पूरा वुडन फिनिश, यहाँ पे लेदर फिनिश, ऊपर आपको दी जाती है सनरूफ। अब चलिए चलते हैं रियर में। तो रियर व्हील्स में आपको ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको मिलती है डिस्क ब्रेक। यहाँ से डलवाएंगे आप पेट्रोल, मिल जाएगी आपको 40 लीटर की टैंक कैपेसिटी।
अब आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल पे। तो रियर से देख लीजिए ऐसे कुछ लुक्स नज़र आने वाले हैं। डिफॉगर, वाइपर सारी चीज़ें मिलेंगी आपको टॉप एंड वेरिएंट के अंदर। ऊपर शार्क फिन एंटीना है, रूफ रेल्स है। नीचे देखेंगे हाई माउंट स्टॉप लैम्प, यहाँ पे डिफॉगर, वाइपर, होंडा की ब्रांडिंग, यहाँ पे आपको मिलती है कैमरे की प्लेसमेंट और ये रहे इसके tail lamps. Connecting tail lamps and turn indicator, reverse light की प्लेसमेंट आपको यहीं पे देखने को मिल जाती है। बाकी नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलती है एलिवेट की बैजिंग, यहाँ पे रिफ्लेक्टर हैं, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। सिल्वर फिनिश में इसकी प्लेट है। नीचे का पूरा सस्पेंशन सेटअप वगैरह आप देख सकते हैं। एंड राइट साइड देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलती है आई वी टेक पेट्रोल इंजन की बैजिंग। आप चलिए इसका बूट ओपन करते हैं तो यहाँ पे मिलता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन। अगर भाई स्पेस की बात करें तो एलिवेट के अंदर आता है चार सौ अट्ठावन लीटर का बूट स्पेस, अच्छा खासा स्पेस है। सिक्सटी फोर्टी सीट्स मिलती हैं, यहाँ पे आपको मिल जाएगी बूट लाइट। नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। सिक्सटी फोर्टी सीट्स हैं, आराम से अपनी ज़रूरत के हिसाब से इनको फोल्ड कर सकते हैं। ये रही इसकी पार्सल ट्रे। एंड अब चलिए बूट को कर देते हैं बंद और चलते हैं इसके रियर सीट्स की तरफ। Rear seating comfort, leg room, headroom पूरा बैठ के देखते हैं। तो ये रहे इसके डोर हैंडल्स। डोर ट्रिम की बात की जाए तो काफ़ी प्रीमियम आपको मिलता है बिकॉज यहाँ पे आपको पूरे में लेदर फिनिश दी जा रही है। डोर ओपनर है, पाउडर के कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे पूरा ये लेदर फिनिश पूरे में मिल जाएगी। यहाँ पे ट्विटर्स की प्लेसमेंट है, स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस। रियर कैबिन में इतना कुछ मिलता है, लेग रूम, ये दो दो हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। लेदर की सीट्स हैं, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। ऊपर आपको मिलती है सनरूफ और सेंटर में आपको आर्मरेस्ट भी दिया जा रहा है। अब चलिए अंदर बैठ के स्पेस वगैरह देखते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। इतना कुछ आपको मिलने वाला है। नी रूम, लेग रूम देख लीजिए, अंडर थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी अच्छा सा मिलता है, तो स्पेस की कोई दिक्कत नहीं है। रियर में एसी वेंट्स हैं, नीचे आपको मिलता है बारह बोल्ट का चार्जिंग आउटलेट और ये अंदर का पूरा इंटीरियर, ग्रैब हैंडल जो कि फोल्डेबल रहने वाले हैं, दो दो हेडरेस्ट, ये भी आपको थोड़ा डिफरेंट डिज़ाइन में देखने को मिल जाएंगे। सेंटर में आपको मिलता है आर्मरेस्ट, यहाँ पे आपको दिया है दो कप होल्डर्स, इसको कर देते हैं क्लोज। ऊपर आपको मिलती है रूफ लाइट जो कि एलईडी रहने वाली है। फ्रंट डैशबोर्ड देख लीजिए, रियर से ऐसा कुछ दिखता है। सामने आपको 10.25 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है। स्टीयरिंग पे सारे कंट्रोल्स हैं। बाकी ओवरऑल इंटीरियर देखा जाए तो काफ़ी प्रीमियम से आपको फील होने वाला है। आप चलते हैं इसके फ्रंट कैबिन में, तो यहाँ पे आपको मिलता है request sensor, chrome door handles. Door trim आपको सेम रियर की तरह डुअल टोन कलर में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे डोर ओपनर है, चारों पॉइंटों के कंट्रोल्स हैं, लॉक अनलॉक के बटन है, वार्मिंग के कंट्रोल्स हैं, यहीं से आप इनको फोल्ड भी कर सकते हो। पूरा ये लेदर फिनिश, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस, यहाँ पे ट्विटर की प्लेसमेंट। फ्रंट कैबिन में इतना कुछ आपको स्पेस मिलता है। आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड और ये रही भाई लेदर की सीट्स। अंडर थाई सपोर्ट आपको काफ़ी बढ़िया सा मिलेगा।
साइड में देखेंगे आपको लीवर मिल जाते हैं, यहाँ से हाइट यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं। एयरबैग की एडवाइजिंग आपको यहाँ पे भी मिल जाएगी, सिक्स एयरबैग आते हैं। Fuel cap opener, bonnet opener, ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पे ट्रैक्शन का बटन, हेडलाइट लेवलर, एसी के वेंट्स, नीचे आपको पूरा ये लेदर फिनिश, यहाँ पे आपको मिल जाता है ऊपर इंजन स्टार्ट ऑफ बटन।
तो बैठ चुके हैं इसके फ्रंट ड्राइवर सीट पे। ऐसा कुछ दिखता है इसका फ्रंट डैशबोर्ड। ये रही इसकी स्मार्ट की, जिसको हम रख देते हैं साइड में। और यहाँ पे भाई अंदर आपको मिलता है engine start and stop button. जैसे आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको फुली डिजिटल क्लस्टर देखने को मिल जाता है। इधर आरपीएम मीटर है, इधर आपको मिलता है स्पीडोमीटर, जिसके अंदर आपको मिलती है 180 तक की टॉप स्पीड। एंड एमआईडी का बटन आपको मिल जाता है यहाँ पे स्टीयरिंग पे। यहाँ से आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को देख सकते हैं। इसको स्क्रॉल करना पड़ेगा तो इससे आप जो है tachometer, range, fuel, speed, time, G meter, safety support, setting, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे देख पाएंगे। बाकी नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्यूल गेज। एंड क्लस्टर के बाद अब बात करते हैं स्टीयरिंग की। तो ऐसा कुछ यहाँ पे आपको स्टीयरिंग मिलता है, पूरा लेदर फिनिश के साथ में है। यहाँ पे होंडा की ब्रांडिंग है। यहाँ पे देखेंगे तो एमआईडी के बटन्स हो गए और यहाँ पे आपको मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स हो गए, कॉल के कंट्रोल्स हो गए। एंड यहाँ पे देखेंगे आपको क्रूज कंट्रोल के बटन देखने को मिल जाएंगे, एडास के बटन देखने को मिल जाते हैं। अगर एडजस्टमेंट की बात की जाए तो इस लीवर के थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक भाई दोनों तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स हैं, इधर आपको दिए गए हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। यहाँ पे हेडलैम्प आपको ऑटोमेटिक देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको मिलते हैं पैडल शिफ्टर्स। ये तो गई स्टीयरिंग की बात। भाई सेंटर कंसोल में देखेंगे तो यहाँ पे 10.25 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है टॉप एंड वेरिएंट के अंदर, लेकिन बैटरी अभी हो रखी है इसकी डेड, तो मैं इसको नहीं दिखा पाऊंगा। बाकी कैमरा वगैरह भी आता है, लेन कीप असिस्ट कैमरा था उस मिरर में लगा हुआ है। जैसे आप उधर का इंडिकेटर देंगे ना तो आपका सारा व्यू यहाँ पे दिखाई देगा लेफ्ट साइड का, जिससे कि आपको कंजेस्टेड एरिया या पार्किंग में काफ़ी आसानी रहने वाली है। इसके अंदर एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। यहाँ पे देख लीजिए नीचे आपको बटन्स वगैरह भी दिए जा रहे हैं। एसी के इवेंट्स हैं, हैजार्ड के स्विच है, ऑटोमेटिक एसी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग पैड है, दो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट है। यहाँ पे आप देखेंगे तो बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट भी देखने को मिलता है। यहाँ पे दो कप होल्डर मिलेंगे। ये देख लीजिए भाई सीवीटी ट्रांसमिशन, आप इसको मैनुअल में भी ले सकते हैं। मैनुअल हैंड ब्रेक है, यहाँ पे कुछ स्पेस है। और ये इसका आर्मरेस्ट, इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छा सा स्टोरेज देखने को मिलता है। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो ग्लव बॉक्स में भी आपको ठीक ठाक स्पेस दिया गया है। एयरबैग्स की बात की जाए तो यहाँ पे भाई आपको मिलते हैं सिक्स एयरबैग फ्रंट में, पिलर्स पे, सीट्स पे, तो सेफ्टी के पर्पज से काफ़ी बढ़िया है। ऊपर आपको मिलता है ऑटो डिमिंग आईआरवीएम। इधर सनवाइजर में देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिरर दिया जा रहा है। और अगर को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको सेम देखने को मिल जाता है। यहाँ पे लाइट के कंट्रोल्स हैं। यहाँ सेंटर में देखेंगे तो भाई आपको मिल जाता है सनरूफ का बटन, यहाँ से आप इसको ओपन कर सकते हैं। जैसा कि अभी ओपन हो रही है, इसको कर देते हैं क्लोज। विजिबिलिटी की बात की है तो वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है Honda Elevate के अंदर। ये तो गई पूरे इंटीरियर की बात। चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की।
तो इसमें आपको ABS with EBD, brake assist, centre locking, power door locks, engine immobiliser, crash sensor, traction control, speed sensing, auto door lock, impact sensing, auto door unlock और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं सिक्स एयरबैग। प्राइसिंग की बात की जाए तो जेड एक्स वेरिएंट है, सीवीटी ट्रांसमिशन के साथ में सोलह लाख तैंतालीस हज़ार एक्स शोरूम और लगभग लगभग उन्नीस लाख रुपए की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो अगर भाई अगर आपका बजट है उन्नीस से बीस लाख के बीच में तभी आप जा सकते हैं इसके टॉप एंड वेरिएंट की तरफ। तो ये थी Honda Elevate अपने सेगमेंट की मिड साइज एसयूवी। कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।